Welcome to my YouTube channel Dignity Plus. My name is Garima. आज हम इस वीडियो में करेंगे class 6th कृषि विज्ञान की इकाई 5 फसलों की सुरक्षा के प्रश्न अभ्यास। अगर आपको इस चैप्टर की व्याख्या देखनी है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए प्रश्न अभ्यास शुरू करते हैं। अभ्यास के प्रश्न। प्रश्न एक, सही उत्तर पर सही यानी टिक का चिन्ह लगाइए। पहला है, पक्की बाड़ बनाई जाती है। क, ईंटों एवं पत्थरों को चुनकर। ख, कंटीली झाड़ी लगाकर। ग, तार लगाकर या फिर घ, खाई बनाकर। तो इसका सही उत्तर है ईंटों एवं पत्थरों को चुनकर। दूसरा, पौधों की बाड़ लगाने में प्रयोग किए जाते हैं। पहला, सरपत करौंदा इत्यादि। ख, गेहूं। ग, बाजरा या घ, खकड़ी। तो इसका सही उत्तर है सरपत करौंदा इत्यादि। तीसरा है, कंटीली झाड़ी विधि में प्रयोग किया जाता है। क, बबूल जंगल जलेबी। बबूल जो है कांटेदार पेड़ होता है और जंगल जलेबी भी कांटेदार पेड़ होती है। ख, ज्वार। ग, बाजरा और घ, अरहर। तो आप समझ गए कि जो कंटीली झाड़ी है वो कांटेदार पेड़ों को लगाकर ही बनाई जा सकती है, जैसे कि बबूल, जंगल जलेबी इत्यादि। चौथा, जालीदार तार की बाड़ लगाई जाती है। क, छोटे भूखंड के किनारे। ख, मध्यम भूखंड के किनारे। ग, नदी के किनारे या घ, बड़े भूखंड के किनारे। तो इसका सही उत्तर है छोटे भूखंड के किनारे। पांचवा, खकड़ी की बाड़ में प्रयोग किया जाता है। खकड़ी की बाड़ बनाने में क्या उपयोग मिलाते हैं? पहला ईंट, दूसरा पत्थर, तीसरा लकड़ी या चौथा तार। तो इसका सही उत्तर है पत्थर। पत्थरों द्वारा खकड़ी की बाड़ जो है वो बनाई जाती है। अब चलिए रिक्त स्थानों की पूर्ति देख लेते हैं। पहला है, पौधों की बाड़ में क्या लगाया जाता है? सरपत मेहंदी के पौधों को प्रयोग किया जाता है। जो सरपत और मेहंदी के पेड़ होते हैं उसके द्वारा बाड़ बनाई जाती है। ख, पशुओं से फसल सुरक्षा कंटीली झाड़ी लगाकर की जाती है। ग, खकड़ी का प्रयोग पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। खकड़ी जो है वो पहाड़ी क्षेत्रों में लगाकर बाड़ बनाई जाती है। घ, कंटीली झाड़ी की बाड़ करौंदा या फिर जंगली जलेबी जैसे जो पेड़ हैं वो उपयोग में लाए जाते हैं। ड़, कंटीली तार की बाड़ में कंटीले तार का प्रयोग किया जाता है। तो ये तो रिक्त स्थानों की पूर्ति हो गई। अब देखते हैं चलिए अगला प्रश्न।
प्रश्न तीन, निम्नलिखित में सही के सामने टिक तथा गलत के सामने क्रॉस का चिन्ह लगाइए। तो का है, खकड़ी विधि में ईंट का प्रयोग होता है, तो ये गलत जवाब है। खकड़ी विधि में पत्थर का प्रयोग होता है। दूसरा, पत्थरों का प्रयोग खकड़ी विधि में किया जाता है, तो ये सही जवाब है। ग, जालीदार तार की बाड़ बड़े भूखंडों के किनारे होती है, तो ये गलत जवाब है, छोटे भूखंडों के किनारे होती है। ड़, कंटीले तार की बाड़ का प्रयोग छोटे भूखंडों के किनारे होता है, तो ये भी गलत जवाब है। ड़ा, कंटीली झाड़ी की बाड़ में लगाने में करौंदा का प्रयोग किया जाता है, तो जो करौंदा होता है वो, या फिर जो जंगली जलेबी होती है, या फिर बबूल वगैरह का प्रयोग किया जाता है, तो ये सही जवाब है। सुमेल करना है स्तंभ का का स्तंभ खा से। पहला है विद्युत बाड़ में, तो इसका होगा तार, तार द्वारा विद्युत बाड़ लगाई जाती है। ख, कंटीली झाड़ी में, तो कंटीली झाड़ी में करौंदा लगता है। खखड़ी बाड़ में तो वो पत्थरों द्वारा बनाई जाती है। कंटीले तार की विधि में पत्थर के खंभे का इस्तेमाल होता है। और ड़ा, पौधों की बाड़ में, तो पौधों की बाड़ में सरपत का उपयोग किया जाता है। जो सरपत होती है या फिर मेहंदी का पेड़ होता है वो इस्तेमाल में लाया जाता है। तो ये हमारा सुमेल हो गया। चलिए अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न पाँच। प्रश्न पाँच, पौधों की बाड़ लगाने से क्या लाभ होता है? तो इसका उत्तर है, इस विधि में फसलों की सुरक्षा जानवरों आदि से की जाती है। प्रश्न छः, फसलों में बाड़ का क्या महत्व है? तो इसका उत्तर है, फसलों की जानवरों से सुरक्षा हेतु जो भी उपाय खेत के चारों तरफ किए जाते हैं उन्हें बाड़ लगाना कहते हैं। प्रायः जंगली एवं पालतू पशुओं से सुरक्षा हेतु झाड़ीनुमा पौधे अथवा तार की बाड़ बांधी जाती है या लगाई जाती है। प्रश्न सात, खखड़ी द्वारा बाड़ कैसे बनाई जाती है? तो इसका उत्तर है, इस विधि में पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़ों को दीवार की तरह खेत के चारों तरफ रखकर बाड़ बनाते हैं। इसमें सीमेंट या मिट्टी का प्रयोग दीवार बनाने हेतु नहीं की जाती। प्रश्न आठ, कंटीले तार द्वारा बाड़ में क्या-क्या प्रयोग किया जाता है? तो इसका उत्तर है, गृह वाटिका एवं बड़े प्रक्षेत्रों पर चारों ओर खंभे के सहारे कंटीले तार लगाए जाते हैं। प्रश्न नौ, बाड़ लगाते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो इसका उत्तर है, खेत के चारों ओर किस प्रकार की बाड़ लगाई जाए इसका निर्धारण खेत की स्थिति एवं स्वयं समय के अनुसार किया जाता है।
प्रश्न दस, पत्थर के टुकड़ों की बिना मिट्टी या सीमेंट द्वारा चुनाई कर बाड़ लगाने की विधि को क्या कहते हैं? तो जैसे अभी हमने पहला उत्तर पढ़ा था, इस विधि का नाम खखड़ी बाड़ लगाना कहते हैं। खखड़ी बाड़ में पत्थरों के टुकड़ों से एक दीवार बनाई बनाई जाती है और उसमें मिट्टी या सीमेंट जो है वो नहीं लगाई जाती। प्रश्न ग्यारह, बाड़ लगाना किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, बाड़ लगाने की जो सभी विधियां हैं उसका वर्णन भी कीजिए। तो ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। फसलों की मुख्यतः कीड़ों, बीमारियों एवं जानवरों द्वारा हानि पहुंचाई जाती है। फसलों की जानवरों से सुरक्षा हेतु जो भी उपाय खेत के चारों तरफ किए जाते हैं उन्हें हम बाड़ लगाना कहते हैं। अब आते हैं बाड़ के प्रकार क्या होते हैं, बाड़ लगाने के प्रकार। पहला, पौधों की बाड़ लगाना सामान्यतः फसलों की सुरक्षा, इसलिए बाड़ लगाई जाती है। दूसरा, कंटीली झाड़ी लगाना, इसमें अ है सूखी कंटीली बाड़ लगाकर और ब है हरी कंटीली झाड़ियों को लगाकर। तीसरी, खाई बनाकर सुरक्षा। चौथी, कंटीले तार की बाड़ लगाना। पांचवा, जालीदार तार की बाड़। छः, खखड़ी बाड़ लगाना। और सात, विद्युत तार की बाड़, जिसमें बिजली जो है वो प्रवाहित कर दी जाती है। प्रश्न बारह, बाड़ कितने प्रकार की होती है? पहाड़ी क्षेत्र के लिए बाड़ लगाने की कौन सी विधि उपयुक्त है? तो बाड़ जो है वो सात प्रकार की होती है, जैसा कि अभी हमने ग्यारहवें उत्तर में पढ़ा। पहाड़ी क्षेत्र के लिए खकड़ी बाड़ लगाने की विधि का प्रयोग किया जाता है, जो पत्थरों से लगाई जाती है। प्रश्न तेरह, कंटीली झाड़ी द्वारा बाड़ लगाने में किन किन पौधों का प्रयोग किया जाता है? तो इसका उत्तर है, कंटीली झाड़ी विधि में निम्न पौधों का प्रयोग किया जाता है, जैसे झरबेरी, करौंदा, बबूल, जंगली जलेबी आदि। इनमें कांटे होते हैं और इसके द्वारा बाड़ जो है वो बनाई जाती है। अन्य आवश्यक प्रश्न। प्रश्न एक, खाई बनाकर बाग की सुरक्षा कैसे की जाती है? तो इसका उत्तर है, बाग के चारों ओर बाग की सुरक्षा करने के लिए एक मीटर चौड़ी तथा एक मीटर गहरी खाई बनाकर बाग की सुरक्षा की जाती है। खुदाई से निकाली मिट्टी को खेत के अंदर की तरफ मेड़ बनाने में प्रयोग किया जाता है। प्रश्न दो, फसल सुरक्षा हेतु खाई की चौड़ाई व गहराई कितनी रखते हैं? तो इसका उत्तर है, फसल की सुरक्षा के लिए खाई की चौड़ाई एक मीटर और गहराई भी एक मीटर रखते हैं। प्रश्न तीन, कंटीली झाड़ी के लिए किन किन पौधों की झाड़ियाँ उगाई जाती हैं? तो इसका उत्तर है, कंटीली झाड़ी के लिए नील, कांटा, बबूल, जंगली जलेबी, विलायती बबूल, करौंदा आदि की झाड़ियाँ उगाई जाती हैं। अब देखिए प्रश्न चार दिया है, निम्न रिक्त स्थानों की पूर्ति कर अपनी कॉपी पर लिखो। पहला है क, बाग की सुरक्षा एक मीटर चौड़ी खाई बनाकर की जाती है। ख, बाड़ लगाने में खेती या बाग के किनारे किनारे झाड़ियां उगाते हैं। ग, लोहे के खंभों के सहारे कंटीले तार की बाड़ लगाते हैं, जो कि खर्चीली विधि है, इसमें पैसे ज़्यादा खर्च होते हैं। घ, जंगली पशुओं की सुरक्षा के लिए बाग के चारों ओर कंटीले तार की बाड़ लगाते हैं। और ड़ा, सबसे सस्ती व लाभदायक फसल की सुरक्षा विधि कंटीली लगाकर करते हैं, कंटीली लगाते हैं। तो ये तो हो गए इस प्रश्न के प्रश्न अभ्यास। आपको कैसे लगे ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसका जो Explanation का लिंक है, जो लेसन है, लेसन Explanation, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप मेरे उस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। और नेक्स्ट वीडियो यानी आपको अगले पार्ट के प्रश्नोत्तर मुझे मेरे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। So please subscribe, like and share my videos and press the bell button.
Hit the subscribe button and press the bell icon for new updates.